नमस्कार दोस्तों, LearnifyStudio में आपका स्वागत है। आजकल हम देखते आ रहे हैं कि हर जगह AI के बारे में चर्चे हो रहे हैं, तो आज हम जानेंगे इसके बारे में विस्तार में। रोबोट, सेल्फ ड्राइविंग कार इत्यादि के इर्द गिर्द सभी प्रचार के साथ यह मान लेना आसान हो सकता है कि AI हमारे दैनिक जीवन को प्रभावित नहीं करता है। हकीकत में हम में से ज़्यादातर लोग लगभग हर दिन किसी न किसी तरह से Artificial Intelligence का सामना करते हैं। जिस पल आप सुबह उठकर अपना स्मार्टफोन चेक करते हैं से लेकर Netflix की एक और फिल्म देखने तक, AI ने तेजी से हमारी प्रतिदिन की जिंदगी में अपनी जगह बना ली है। स्टैटिस्टा के एक अध्ययन के अनुसार वैश्विक AI बाजार हर साल चौवन प्रतिशत तक बढ़ने वाला है। लेकिन वास्तव में AI क्या है? क्या ये वास्तव में भविष्य में मानव जाति के लिए अच्छा काम करेगा? खैर, Artificial Intelligence के ढेरों फायदे और नुकसान हैं, जिनके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम AI के फायदे और नुकसान पर चर्चा करें, आइए एक नज़र डालते हैं कि AI क्या है। पिछले कुछ वर्षों से Artificial Intelligence की हर ओर जबरदस्त धूम मची हुई है। AI से जुड़ी नई नई क्षमताओं का तेज गति से विकास हो रहा है। इनके आधार पर कहा जा सकता है कि इन रुझानों पर निकट भविष्य में विराम नहीं लगने वाला। सरकारों के लिए AI एक ऐसा अवसर मुहैया करा रहा है जिसके जरिए वो मौजूदा प्रक्रियाओं को अनुकूलतम स्तर पर लाकर करोड़ों लोगों की जिंदगी संवार सकती हैं। कई सरकारों को भरोसा है कि अपनी जनसंख्या के बारे में विशाल पैमाने पर जानकारियां, जिसे बिग डेटा के रूप में जाना जाता है, वो इकट्ठी करके वो समाज की अनेक समस्याओं को दूर करने की क्षमता रखने वाले AI नेटवर्क तैयार कर सकते हैं। भारत के आधार लेखागार को लेकर ऐसी उम्मीदें थीं कि ये भारतीय नागरिकों के दूरगामी डेटाबेस हासिल करने में शुरुआती बिंदु प्रदान कर सकता है। लेकिन 2017 में आधार के अनुमति प्राप्त उपयोगों को लेकर सुप्रीम कोर्ट के आदेश ने इन उम्मीदों पर पानी फेर दिया। इस निर्णय के बाद तेलंगाना जैसे राज्यों ने इन नियमों से पिंड छुड़ाते हुए आधार पर निर्भरता दिखाए बगैर डेटा एकत्रित करने की भरपूर कोशिशें की। बिग डेटा जुटाने की कवायद में कोर्ट के निर्णयों में खामियां या जुगाड़ ढूंढने की बजाय भारत को AI के प्रति अपने दृष्टिकोण को नए नए औजारों से लैस करने पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। इसके लिए उन विशिष्ट परिस्थितियों की पहचान करके उनका निपटारा किया जाना चाहिए जहां AI नागरिकों के मौलिक अधिकारों पर चोट पहुंचाए बिना उपयोगी साबित हो सकता है। एक पक्षी की नज़र से AI एक कंप्यूटर प्रोग्राम को अपने आप सोचने और सीखने की क्षमता प्रदान करता है। यह मशीनों में मानव बुद्धि का अनुकरण है जो उन चीज़ों को करने के लिए है जिन्हें हम आमतौर पर मनुष्यों पर निर्भर करते हैं। ये तकनीकी चमत्कार केवल स्वचालन से परे है, जिसमें AI कौशल का एक व्यापक स्पेक्ट्रम शामिल है। ऐसी क्षमताएं जो मशीनों को मानव जैसे तरीके से समझने, तर्क करने, सीखने और बातचीत करने में सक्षम बनाती हैं।
AI के ऊपर कई बड़ी हस्तियों ने अपने विचार व्यक्त किए हैं। जैसे कि अरबपति एलन मस्क ने कहा कि उनका मानना है कि AI वाला उम्मीदवार 2032 में अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव लड़ सकता है। एलन मस्क ने चुनावों पर AI के प्रभाव के बारे में बात की और कहा कि अगर AI काफ़ी स्मार्ट है तो ये लोकतंत्र को कमज़ोर कर सकता है। उन्होंने ये भी भविष्यवाणी की कि 2026 में AI इंसानों से भी ज़्यादा स्मार्ट हो सकता है और बिजली आपूर्ति के कारण तकनीक सीमित है। उन्होंने कहा, अगर आप एजीआई मतलब आर्टिफिशियल जनरल इंटेलिजेंस को सबसे स्मार्ट इंसान से भी ज़्यादा स्मार्ट के रूप में परिभाषित करते हैं तो मुझे लगता है कि यह शायद अगले साल या दो साल के भीतर होगा। पंतप्रधान मोदी जी ने भी अपना मनोगत व्यक्त किया। वो बोले कि जो भी AI जनरेटेड कंटेंट होगा उस सब पे वाटरमार्क होना चाहिए, ताकि ये सबूत रहे कि ये कंटेंट AI द्वारा बनाया गया है। बिल गेट्स बताते हैं कि AI पाँच वर्षों में हमारे जीवन को कैसे बदल देगा। यह कोई रहस्य नहीं है कि बिल गेट्स कृत्रिम बुद्धिमत्ता को लेकर उत्साहित हैं, लेकिन अब वो भविष्यवाणी कर रहे हैं कि यह तकनीक अगले पाँच वर्षों में सभी के लिए परिवर्तनकारी होगी। AI के उदय से यह डर पैदा हो गया है कि यह तकनीक दुनिया भर में लाखों नौकरियाँ खत्म कर देगी। AI के वजह से भारत पर होने वाले परिणाम। नंबर एक, उच्च लागत। ऐसी मशीन बनाने की क्षमता जो मानव बुद्धि का अनुकरण कर सके, कोई छोटी उपलब्धि नहीं है। इसके लिए बहुत समय और संसाधनों की आवश्यकता होती है और इसमें बहुत अधिक धन खर्च हो सकता है। AI को अपडेट रहने और नवीनतम आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए नवीनतम हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर पर काम करने की भी आवश्यकता होती है, जिससे ये काफ़ी महँगा हो जाता है। नंबर दो, कोई रचनात्मकता नहीं। AI का एक बड़ा नुकसान ये है कि यह बॉक्स के बाहर सोचना नहीं सीख सकता। AI समय के साथ पहले से दिए गए डेटा और पिछले अनुभवों से सीखने में सक्षम है, लेकिन अपने दृष्टिकोण में रचनात्मक नहीं हो सकता। इसका एक क्लासिक उदाहरण बॉट क्विल है जो फोर्ब्स की कमाई रिपोर्ट लिख सकता है। इन रिपोर्टों में केवल बॉट को पहले से दिए गए डेटा और तथ्य शामिल होते हैं। हालाँकि यह प्रभावशाली है कि एक बॉट अपने आप एक लेख लिख सकता है, लेकिन इसमें अन्य फोर्ब्स लेखों में मौजूद मानवीय स्पर्श का अभाव है। नंबर तीन, बेरोजगारी मतलब नौकरियाँ खत्म होने का खतरा। AI में पारंपरिक रूप से किए जाने वाले कार्यों को स्वचालित करने की क्षमता है, जिससे कुछ उद्योगों में लोगों की नौकरियाँ जा सकती हैं और बेरोजगारी पैदा हो सकती है। जैसे कस्टमर सपोर्ट के लिए बनाए गए चैटबॉट अगर सौ टका सफल होते हैं तो कंपनियाँ इसके लिए नौकरियाँ निकालना बंद कर देंगी।
इसी तरह का खतरा दूसरी कई नौकरियों के साथ भी है। सबसे ज़्यादा खतरा फिल्मिंग और ग्राफिक डिजाइनिंग से जुड़े लोगों पर होगा, क्योंकि इस फील्ड में तेजी से AI का इस्तेमाल हो रहा है और इसके नतीजे भी आश्चर्यजनक हैं। नंबर चार, मनुष्य को आलसी बनाओ। AI एप्लीकेशन ज़्यादातर थकाव और दोहराव वाले कामों को स्वचालित कर देते हैं, क्योंकि हमें काम पूरा करने के लिए चीज़ों को याद रखने या पहेलियां सुझाने की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए हम अपने दिमाग का इस्तेमाल कम से कम करते हैं। AI की यह लत आने वाली पीढ़ियों के लिए समस्याएं पैदा कर सकती है। लेकिन AI के कुछ फायदे भी हैं। Artificial Intelligence विभिन्न क्षेत्रों में तेजी से प्रचलित हो गया है और इससे कई लाभ हुए हैं। AI की सबसे बड़ी खासियत ऑटोमेशन है और इसका संचार, परिवहन, उपभोक्ता उत्पादों और सेवा उद्योगों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा है। स्वचालन से न केवल इन क्षेत्रों में उत्पादकता में वृद्धि होती है, बल्कि कच्चे माल का अधिक कुशल उपयोग, बेहतर उत्पाद की गुणवत्ता, कम लीड समय और बेहतर सुरक्षा भी मिलती है। स्वचालन उन संसाधनों को मुक्त करने में मदद कर सकता है जिनका उपयोग अधिक महत्वपूर्ण चीजों के लिए किया जा सकता है। Artificial Intelligence का उपयोग हमेशा बेहतर फैसले लेने के लिए किया जाता रहा है। AI तकनीक डेटा डिलीवरी का समन्वय कर सकती है, रुझानों का विश्लेषण कर सकती है, पूर्वानुमान प्रदान कर सकती है और सबसे बेस्ट फैसले लेने के लिए अनिश्चितताओं की संख्या बता सकती है। जब तक AI को मानवीय भावनाओं की नकल करने के लिए प्रोग्राम नहीं किया जाता है, तब तक यह मामले पर निष्पक्ष रहेगा और व्यावसायिक दक्षता का समर्थन करने के लिए सही फैसला लेने में मदद करेगा। इसके अलावा अलग अलग क्षेत्रों में नए नए खोजों में मदद करना, रोजमर्रा के जीवन को आसान बनाने से लेकर AI कई मायनों में काफी उपयोगी है। तो दोस्तों, हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकॉन को दबाएं ताकि नए वीडियोस आपके पास जल्द से जल्द पहुंचे। धन्यवाद।